नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरा परीचित दोस्त उपस्तित हूँ, आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्तो पूर्ण जानकारियों को ले करके, आईए आज हम सभी जानते हैं गिलोई की पहचान, गिलोई के फायदे और नुकसान के बारे में। गिलोए बट्टी आप चानते हैं कि एक बेहद हीं, बेहतरिन और शद ही है, क्या आप एक ऐसी जड़ी बुटी की खोज कर रहे हैं, जो कि आपकी अधिकांश स्वास्थे समस्याओं का इलाज करें, तो आपके लिए गिलोए से बेहतर दूसरा कोई विकल्प नहीं हो सकता है यह आपको एक बड़ी संख्या में लाभ प्रदान करता है, और इसके कुछ लाभों को निश्चित रूप से आपको अपनी जीवन शैली में अपनाना चाहिए, जिससे कि आपको लाभ होगा, सबसे पहले इसकी पहचान जानना जरूरी है, कि कैसे हम इसे पहचानेंगे, क् कि बहुत लोग ऐसे हैं, जो कि गिलोए के बारे में नहीं जानते हैं, गिलोए आयरुवेद में मौझूद सबसे महत्वपून जड़ी ब्यूटियों में से एक है, यह भारतिय टिनोस्पोरा या गुदूची के रूप में जाना जाता है, गिलोए को अक्सर अमरिता बुल लेकिन जानकारी के अभाव में गिलोए की पहचान नहीं कर पाए हूँ, गिलोए का पोधा एक बेल के रूप में होता है, और इसकी पत्तियां पान के पत्ते की तरह होती हैं, जैसा कि हमने पहले ही बताया है कि गिलोए के और शध्य गून कई प्रकार की बीमारियों को ठी गिलोए के कुछ एक महत्वपूर्ण फायदें हम आपको आज अपनी इस वियो में बताने जा रहे हैं, आइए जानते हैं गिलोए के फायदों के बारे में, गिलोए के प्रियोग से इम्मुनिटी सिस्टम को आप बिल्ट कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, गिलोए का पहला औ और जीगर के विशाक्त पदार्थों को दूर करता है और मुक्तकन को भी बाहर निकालता है यानि कि free radicals को दूर करता है इन सबके अलावा गिलोग बेक्टिरिया मुत्रमार्ग में संक्रमण और जीगर की बीमारियों से भी लड़ता है जो अनीक रोगों का कारण बनते हैं नियमित रूप से गिलोई जो उसका सेवन करने से रोगों से लड़ने की शमता बढ़ती है गिलोई के फायदे ढेंगू में भी होते हैं कैसे करना है उपयोग ढेंगू में ये जानते हैं गिलोई का एक अन्य बहतरीन लाव है कि यह लंबे समय से चले आ रहे हैं ज्वर और रोगों का इलाज करता है क्यूंकि यह प्रकृत्ति में ज्वर नाशक है तो यह जीवन को खत्रे में डालने वाली बिमारियों के संकेतों और लक्षणों को कम कर सकता है यह आपके रक्त में प्लेट लेट्स की गिंती को बढ़ाता है और डेंगू बुखार के लक्षणों को भी दूर करता है गिलोई के साथ तुलसी के पत्ते प्लेट लेट्स की गिंती को बढ़ाते हैं और डेंगू से लड़ते हैं गिलोई के अर्क और शहद को एक साथ मिला क पीना मलेरिया में उप्योगी होता है बुखार के लिए 90 प्रतिशत आयरवेदिक दवाओं में गिलोए का उप्योग एक अनिवारे घटक के रूप में होता है गिलोए के और शधिय गुण पाचन को बहतर भनाते हैं बस इसका प्रियोग करना है कैसे यह हम आपको बता रहे ह गिलोए आपके पाचन तंतर की देख भाल कर सकता है आधा ग्राम गिलोए पाउडर को कुछ आउला के साथ नियमित रूप से लें अच्छे परिणामों को प्राप्त करने के लिए गिलोए का रस छाच के साथ भी लिया जा सकता है यह उपाय बवासीर से पीडित रोग्यो के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है संग्षेप में गिलोए दिमाग को आराम देता है और अपच को रोक सकता है इसके अलावा यह मधुमिय रोग को भी दूर भगाने का बेहतरीन उपाय है और शद ही है अगर आप मधुमिय से पीडित हैं तो गिलोए निश्चित रूप स कम कर सकता है यह टाइप टू डाइवेटीज के इलाज को बहुत आसान बनाता है मधुमिय रोग्यों को नियमित रूप से रक्त शर कराके उच्चस्तर को कम करने के लिए गिलोए का जूस पीना चाहिए इसके अलावा आप गिलोए का सेवन मस्तिश्क के टॉनिक के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है यह दोनों मानसिक तनाव और चिंता को कम करता है एक उत्कृष्ट स्वास्थे टॉनिक बनाने के लिए गिलोए अकसर अन्य जड़ी बूटियों के साथ मिश्रित किया जाता है यह स्मृति को बढ़ावा देने और आपका काम पर ध्यान लग इसका नियमित सेवन एक उत्कृष्ट मस्तिश्क टॉनिक के रूप में समझा जाता है गिलोई को अकसर एक बुढ़ापा भी रोधी जड़ी बूटि के रूप में जाना जाता है गिलोई रस के फायदे हैं दमा के इलाज में भी उतने ही कारगर अस्थमा के कारण छाती मे जकडन, सांस की तकलिफ, खांसी, घबराहट, अन्य सभी रोगों में ऐसी हालत के लिए इलाज मुश्किल हो जाता है हरांकि कुछ आसान उपायों से अस्थमा के लक्षणों को कम किया जा सकता है उनमें से एक उपाय है गिलोई यह अकसर अस्थमा के रोग्यों के इलाज क असे और अधिक प्रभावी बना देता है इसके अलावा गिलोई के उपयोग से आप गठिया से राहत पा सकते हैं अगर आप में से कोई वात रोगी गठिया से पिडित है तो आपको गिलोई का सेवन करना चाहिए इसमें सूजन को कम करने के साथ साथ गठिया विरोधी प्रयोग किया जा सकता है गठिया के इलाज के लिए यह घी के साथ भी प्रयोग किया जा सकता है यह रुमेटी गठिया का इलाज करने के लिए अधरक के साथ प्रयोग किया जा सकता है गिलोई के उपयोग से आपको मिलेगी कामेक्षा में वृद्धी अगर आपको लगता है कि आप विष्टर पर अच्छे नहीं है तो चिंता की कोई बात नहीं है आप तुरंत गिलोई का सेवन शुरू कर दें पुरूशों के लिए भी गिलोई एक वरदान है क्योंकि गिलोई एक कामो द्विपक दवा है जिसकी मदद से शरीर में कामेक्छा की ब्रिध्ध होती है यह सिक्स इक्छा शक्ति को बढ़ाता है इसके फ़ल स्वरूप आप वैवाहिक सुख अच्छी तरह से भोग सकते हैं और चस्मे के बिना बेहतर देखने में मदद करता है भारत के कुछ भागों में लोग गिलोई को आँखों पर उप्योग करते हैं आप गिलोई को पानी में उबालें उसको ठंधा करें और फिर आँखों की पलकों पर लगाएं आपको निश्चित रूप से एक परिवर्तन दिखाई देगा गिलोई रस बेनिफिट्स युवात तवचा के लिए जिहां आपको अगर फियर स्कीन चाहिए चमात इसकीन चाहिए इसमें भी फायदे मंद होता है गिलोई उम्र बढ़ने के लक्षनों के इलाज के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है इसमें उम्र वि नहां से काले धब्बे पर गिलोई के रस को लगाने से सब तवचा रोग ठीक हो जाते हैं इन सब रोगों के अलावा गिलोई और भी कई प्रकार के रोगों में उप्योग किया जाता है गिलोई तवचा और लिवर से संबंधित रोगों के इलाज के लिए चीनी के साथ प् गिलोई के कारहे में शहद मिलाकर दिन में दो-तिन बार पीने से भी ठीक हो जाता है गिलोई के तने को उबाल कर बनाए गए कारहे को ठंधा करके पीने से उल्टी से रहत मिलती है गिलोई के रस का सेवन करने से दिल की कमजोरी दूर होती है और दिल के रोग भी ठीक हो जाते गिलोई के रस के सेवन से शरीर में खुन की कमी यानि के एनुमिआ दूर होती है . शरीर में जलन से रहत के लिए गिलोई के रस को उम्र या इस से उपर के बच्चों के लिए सुरक्षित है हलांकि गिलोई की खुराक दो सप्ता से अधिक या बिना आयरुवेदिक डॉक्टर की सलाह के नहीं दी जानी चाहिए इसके कुछ नुकसान भी होते हैं जादा आप लेते हैं तो ये भी जान लीजिए जरूरी है य परवती और अस्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसके इस्तेमाल के लिए अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए यानि कि इन कंडिसंस में अगर आपकी बॉड़ी है तो आपको बचना चाहिए गिलोई के प्रयोग से बिदाउट डॉक्टरी परामर्स के तो ये थी आज कि हमारी जानकारी आप सभी के लिए मित्रों अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्तो पूर्ण जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों